तो हेलो वॉरियर्स, तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ 2023 में आई Winnie the Pooh Blood and Honey को। एंड अगर आपने Winnie the Pooh का नाम सुना है तो यस, ये वही डिज्नी वाले पू का एक इविल वर्जन है। एंड ये मूवी सच में काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो फटाफट से मूवी को शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Anyways now let's get into it. एक बार एक बच्चे क्रिस्टोफर रॉबिन को कुछ इंसानों की तरह दिखने वाले जानवर मिलते हैं और वो पांच जानवर थे। पहला Winnie the Pooh, Piglet, Eeyore, Rabbit और आउल, जो कि सौ एकड़ वुड्स में रहते थे। एंड क्रिस्टोफर की उनके साथ दोस्ती हो जाती है और वो खुशी खुशी अपना टाइम साथ में स्पेंड करते हैं। लेकिन जब क्रिस बड़ा हो जाता है, उसे अपनी कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के लिए उन सभी को छोड़कर उस जगह को छोड़कर जाना पड़ता है। और क्रिस्टोफर के बगैर वो लोग बहुत ही निराश हो जाते हैं क्योंकि उसके साथ रह रहकर उनके अंदर एक इंसानियत से बन गई थी। पर अब वो लोग अकेले हो चुके थे और जल्द ही विंटर का मौसम भी आ जाता है। एंड अब वो सभी लोग भूख की वजह से मरने की कगार पर थे। एंड अपनी भूख को मिटाने के लिए वो उनमें से एक को मारकर खाने का फैसला करते हैं। एंड फिर वो लोग ईयर को मारकर खा जाते हैं। लेकिन अब ये चीज उनकी जिंदगी की पूरी सोच बदलने वाली थी क्योंकि अब उनका इंसानों में से भरोसा बिल्कुल ही उठ चुका था और इंसानों के प्रति उनकी नफरत बहुत ही ज्यादा हो चुकी थी, खासकर क्रिस के लिए। और फिर वो सभी मिलकर एक कसम खाते हैं कि आज से वो सभी लोग अपनी इंसानियत को भूल जाएंगे जो भी उन्होंने क्रिस से सीखी थी, और अब वो कभी भी वापस नहीं बोलेंगे। और फिर हमें पांच साल बाद का सीन दिखाया जाता है एंड हम क्रिस को उसकी फियांसी मैरी के साथ देखते हैं। एंड वो वापस सौ एकड़ वुड्स में आ चुका था ताकि वो मैरी को अपने बचपन के दोस्तों से मिलवा पाए। लेकिन उसे क्या पता कि उसकी वजह से वो लोग कितने कर ज्यादा बदल चुके थे। एंड वो दोनों उन्हें ढूंढ तो रहे थे कि उससे पहले ही उन्हें दिखते हैं खून से भरी हुई बाल्टियां और जार्स और काफी अनजानी लाशों के टुकड़े और ईयर की डेड बॉडी भी। एंड अब वो दोनों ही ये सब देखकर बहुत ही डर चुके थे कि तभी Piglet और पू उस जगह पर आ जाते हैं। एंड मैरी और क्रिस उन दोनों से छुप जाते हैं और मौका देखकर वहां से भागने की कोशिश करते हैं कि तभी Piglet अपनी चेन के सहारे मैरी को जान से मार देता है। एंड फिर वो बढ़ते हैं क्रिस की तरफ जो कि रोता हुआ उनसे कह रहा था, पू पू मुझे माफ कर दो, मुझे नहीं पता था कि ऐसा होगा, प्लीज प्लीज मुझे मत मारो। लेकिन वो उसकी एक न सुनते क्रिस को उठाकर वहां से ले जाते हैं। एंड यहाँ पर सिटी के न्यूज में भी सौ एकड़ वुड्स के बारे में चर्चा हो रखी थी कि वहाँ पर कोई ऐसा क्रीचर रहता है जो वहाँ पर जाने वाले ट्रैवलर्स को जान से मार देता है। पर क्योंकि सर्वाइवर्स कभी भी वापस लौट कर नहीं आए तो किसी को भी नहीं पता कि सौ एकड़ वुड्स में है क्या। एंड फिर हम देखते हैं एक लड़की को जिसका नाम मारिया था। एंड उसके साथ एक बहुत ही ट्रॉमेटाइज सी घटना हुई थी जब एक स्टॉकर उस पर नजर रखने लगा था और एक बार तो वो उसके कमरे तक में भी पहुंच चुका था, लेकिन कुछ ज्यादा होने से पहले वो पकड़ा गया था। पर फिर भी मारिया के दिमाग में एक साइड इफेक्ट सा रह गया था जिससे वो ज्यादातर टेंशन में रहती थी। एंड इसी चीज को दूर करने के लिए मारिया के डॉक्टर उसे एक वेकेशन पर जाने का सजेस्ट करती हैं। एंड इसलिए मारिया भी अपने फ्रेंड्स को लेकर वेकेशन मनाने निकल जाती है। एंड उनके नाम थे जेस, लारा, जोए और एलिस। एंड वो उन्हें लेकर एक वुड्स के बीच बने कैबिन में लेकर आ जाती है। सच में आखिर इन जंगलों के बीच में कैबिन कौन बनवाता है? पर क्योंकि हॉरर मूवी है तो चलिए लॉजिक को इग्नोर करते हैं और वो एक जगह पर एक गैस स्टेशन पर रुकते हैं जो कि वेल बंद पड़ा हुआ था। एंड यहाँ पर मारिया की मुलाकात एक कपल से होती है जिनसे वो थोड़ा सा घबराती हुई थोड़ी बहुत ही बातें कर कर वहाँ से चल पड़ती है। एंड फिर वो फाइनली अपने कैबिन में भी पहुंच जाते हैं। एंड ऊपर से ये कैबिन हंड्रेड एकड़ वुड से ज्यादा दूर नहीं था। एंड अब उनकी एक फ्रेंड सजेस्ट करती है कि उन्हें अपने फोन भी इकट्ठे कर कर रख देने चाहिए ताकि वो एकदम पीसफुल मोड पर रह पाए। एंड फिर हम देखते हैं उनकी एक और फ्रेंड को जिसे उसी वेकेशन में जाना था, पर वो अपना रास्ता भटक कर सौ एकड़ वुड्स में ही आ गई थी। एंड इसलिए वो अपने फ्रेंड्स को कॉल करती है, बट उन्होंने तो पहले ही अपने फोन इकट्ठे कर कर रख दिए थे। एंड फिर जंगल में घूमते घूमते उसे वहीं पर दिखाई देता है पू, जिसकी नजर उस पर पड़ जाती है। एंड उसे उसकी तरफ बढ़ता देख वो डर से कांप जाती है और फटाफट दुम दबाती भागने लगती है। लेकिन पू उसे पकड़ कर उसे मार कर उसका खून एक बकेट में भर लेता है। एंड यहाँ कैबिन में मारिया अपने दोस्तों को अपने वही स्टॉकर वाले हादसे के बारे में बता रही थी, जो बताते बताते वो काफी इमोशनल भी हो चुकी थी, जो देखकर उसकी फ्रेंड्स उसे पूरा सपोर्ट करती हैं। एंड यहाँ एक अनजानी तरफ हम देखते हैं पू को जो बने हुए क्रिस के पास जाता है। एंड वहाँ पर पू और पिगलेट उसे टॉर्चर करते थे। एंड घबराया हुआ क्रिस उससे फिर से माफी मांगता है, प्लीज मुझे जाने दो पू, मुझे नहीं पता था कि ऐसा होगा। लेकिन यह सुनकर पू को वही पुरानी बातें याद आती हैं जब क्रिस ने उनसे वादा किया था कि वो उन्हें छोड़कर कभी भी नहीं जाएगा, पर वो बात उसने झूठ बोली थी। एंड इस बात से पू बहुत ही इमोशनल हो जाता है, लेकिन तभी उसके इमोशंस गुस्से में भर आते हैं एंड वो क्रिस को और टॉर्चर करना शुरू हो जाता है। एंड फिर उसकी फियांसी मैरी का स्केलेटन ही उसके सामने रख उसे मैरी के खून से ही नहला देता है ताकि क्रिस मेंटली भी टूट जाए। एंड फिर ये सब कर कर जब पू उस स्केलेटन को फेंकने जा रहा था कि उसे अपने नजदीक से ही एक चलते हुए गाने की आवाज सुनाई देती है, जो सुन वो उस कैबिन वाली दिशा में चल पड़ता है। एंड यहाँ पर गाने की आवाज और कहीं से नहीं बल्कि लारा के हॉट टब वाली जगह से आ रही थी, जहाँ पर वो स्विमिंग के मजे ले रही थी। एंड जब वो अपनी फोटोज खींच रही थी उसे उसी में पू भी दिखाई देता है, लेकिन उसे लगता है कि ये सब उसके दोस्तों का बस एक प्रैंक था। एंड वो वापस मजे करने लगती है कि तभी वहाँ पर पू और पिगलेट आकर उसे बेहोश कर कर ले चलते हैं और वो उन्हें उसकी ही कार के पास लेकर आते हैं। एंड पिगलेट लारा के हाथ पैर बांध कर उसे कार के सामने लिटा देता है। एंड जब लारा की आंखें खुलती है वो ये सब देखकर बिल्कुल ही डर जाती है कि तभी पू उसके ऊपर कार चलाकर उसका सर खरबूजे की तरह कुचल देता है। एंड लारा की चीख को सुनकर उसके बाकी दोस्त भी चेक करने बाहर आती हैं एंड वहाँ उन्हें दिखती है लारा की लाश। एंड वो बिल्कुल डरते हुए घर के अंदर ही छुपने लगती हैं। एंड वहीं आसपास ही पिगलेट और पू भी घूम रहे थे। एंड फिर ये चारों दोस्त दो दो के ग्रुप में अलग हो जाती हैं। एंड एलिस और जोए घर का दरवाजा बंद करने चल पड़ती हैं। एंड यहाँ पे मारिया की तबीयत थोड़ी खराब हो रही थी, इसलिए जेसिका उसे ऊपर वाले कमरे में ले जाने लगती है। एंड यहाँ पर एलिस और जोए दरवाजा बंद करने जा ही रही थी कि उन्हें वहाँ पर पूल के सामने पिगलेट दिखाई दे जाता है जो कि उन पर हमला कर देता है। एंड एलिस तो गिरकर बेहोश हो गई थी और जोए पूल में गिर जाती है जिसके पीछे पिगलेट आ रहा था और उसकी बहुत ही बुरी तरह से जान ले लेता है। एंड फिर पिगलेट और पू एलिस को लेकर वहाँ से अपने बेस की तरफ चल पड़ते हैं। एंड मारिया और जैस उन्हें जाते हुए देख लेती हैं एंड उसे बचाने के लिए उनके पीछे जाती हैं। एंड फिर हम देखते हैं पू को, जो कि ब्लड हनी खा रहा था और उसके पास ही बनी हुई थी एलिस, जिसके होश आते ही पू से वापस पीट कर बेहोश कर देता है और वहाँ से चला जाता है। एंड उसके जाते ही वहाँ पर मारिया और जैसिका आ जाती है एंड उसे होश में लाकर वापस आजाद कर देती है। एंड वहाँ से भागते हुए उन्हें एक और पर्सन दिखता है जो कि और कोई नहीं बल्कि बंधा हुआ क्रिस था। एंड वो उसे भी फ्री कर देती है कि तभी उन्हें एक और औरत की चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है। एंड क्रिस उन्हें कहता है, मैं, मैं अपने आप को संभालूंगा, तुम जाओ और उस औरत की मदद करो। एंड वहां जा वो देखते हैं कि उस लेडी की हालात बहुत ही बुरी हो रखी थी और उसे बहुत ही भद्दी तरह से पीटा गया था और ये सब कुछ किया था Piglet ने। एंड फिर वो लेडी उन्हें पू और Piglet के बारे में बताती है कि वो दोनों बस म्यूटेटेड मॉन्स्टर्स हैं जो कि बोल तो सकते हैं पर किसी कारण से बोलना नहीं चाहते और उन्हें इंसानों को टॉर्चर करना बहुत ही पसंद है। एंड अपनी शक्ल की हालात देखकर वो लेडी बहुत ही गुस्सा होकर वहां पड़ी शॉटगन को लेकर Piglet को मारने निकल पड़ती है। एंड उसे Piglet भी दिख जाता है, जिस पर वो गन का यूज तो करती है सिर्फ ये जानने के लिए कि, कि उसमें कोई गोली थी ही नहीं। एंड तभी उसके पीछे से पू आकर उसे आग की भट्टी में डाल देता है। एंड पीछे ही छुपी हुई वो तीनों लड़कियां ये सब देख रही थी। एंड तभी वो वहां से भागने लगती है, लेकिन एलिस पीछे ही रुक जाती है। एंड जब वहां पर Piglet आता है वो चुपके से एक हथियार को पकड़कर उसे मारकर बेहोश कर देती है। एंड यहाँ पर बाकी दो लड़कियां पू से बचकर भाग रही थी और उसे आग से डराने की कोशिश भी करती हैं। एंड यहाँ पर एलिस जिसने Piglet को बांध दिया था उसी का हैमर लेकर उसे पीटना चालू हो जाती है ताकि वो उससे हर एक चीज का बदला ले पाए और ताकि Piglet भी दर्द का स्वाद जान पाए। एंड फिर वो Piglet को तो मार देती है कि तभी वहां पर पू आ जाता है और उसे बहुत ही बुरी तरह से मार देता है। और यहाँ पर मारिया और जैस भागकर रोड तक पहुंचती हैं, जिन्हें रास्ते में एक कार भी मिल जाती है और उसके अंदर कुछ चार लोग बैठे हुए थे। एंड वो दोनों उनसे मदद मांगती है कि वो लोग उन दोनों को वहां से ले जाएं। एंड उन्हें समझाती हैं कि उनके पीछे एक बहुत ही खतरनाक चीज लग रखी है। और तभी वहां पर विनी भी आ जाता है और वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में लग रहा था। एंड फिर उन लड़कियों को बचाने के लिए वो चारों लोग आगे आ जाते हैं और अपने अपने हथियार बाहर निकाल लेते हैं, जैसे गिल्ली डंडा, सॉरी I mean baseball वगैरह और लोहे की रॉड वगैरह। एंड फिर वो चारों मिलकर विनी को धमकाने लगते हैं और उसे दबाकर पीटते भी हैं, लेकिन पू फिर भी कुछ नहीं बोलता। एंड ये देख कर कि इतना सब कुछ कर कर पू को कुछ नहीं हो रहा, वो चारों लोग भी थोड़ा घबरा जाते हैं। एंड फिर पू उन चारों को एक बहुत ही बदतर मौत देता है। एंड अब मारिया और जस डर कर कार में बैठ कर पू को उड़ाने की कोशिश करती हैं, लेकिन पू को उससे भी ज्यादा कुछ नहीं होता और उल्टा उनकी कार भी क्रैश हो जाती है। और जब मारिया को होश आता है वो अपने सामने देखती है कि पू जेसिका को अपने साथ ले जा रहा था। एंड फिर जेसिका को कार के सामने ले जाकर वो उसके सर को उखाड़ कर फेंक देता है। और अब मारिया भी समझ जाती है कि वो इस शैतान पू से नहीं बच सकती। एंड फिर पू उसे भी मारने वाला होता है कि तभी वहां पर क्रिस आ जाता है एक और कार लेकर और सीधा जाकर पू को ठोक देता है। एंड अब पू फंस चुका था दो कार्स के बीच में। एंड क्रिस मारिया को संभालने लगता है कि तभी पू को वापस होश आ जाती है और वो उन कार्स को पीछे कर कर बाहर निकलता है और मारिया को फिर से पकड़ उसे मारने ही वाला था कि निराश हुआ क्रिस पू से भीख मांगता है, प्लीज प्लीज पू उसे छोड़ दो, बदले में मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा, प्लीज उसे जाने दो। और यहाँ पर काफी सालों बाद पू पहला शब्द बोलता है, तुम चले गए थे। और ये बोलते ही वो मारिया का गला काट देता है और उसे मार देता है। और अब घबराया हुआ क्रिस, जिसे मारिया ने लास्ट चांस दिया था जीने का, वहाँ से निराश हुआ भागने लगता है। और पू भी निराशा और गुस्से में बार बार मारिया को मारता जाता है और न जाने उसके कितने हिस्से कर डालता है। और यहीं पर यह खतरनाक सी मूवी खत्म हो जाती है। एंड अगर आपको ये मूवी अच्छी लगी है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। एंड मैं आपसे मिलता हूँ अगली बार अगली वीडियो के साथ। For now bye, goodbye, sayonara, जाना।